संगम नगरी प्रयागराज में कुंभ मेला शुरू होने में महज कुछ ही दिन बचे हैं और मेला प्रशासन कुंभ में कोई भी चूक नहीं करना चाहती। बता दें कि कुंभ मेले में संगम तट पर एक नया शहर बसाया जा चुका है, जहां आधुनिक सुख सुविधा का ध्यान खासा रखा गया है। करीब 50 दिनों तक चलने वाले इस धार्मिक आयोजन के लिए एक नया शहर बसाया गया है। इस अस्थायी शहर में वह सभी सुविधाएं होती हैं जो एक शहर में होती है। कुंभ नगरी को तंबुओं से बनाया गया है। मेले में आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधाओं का खासा ध्यान रखा गया है। बता दें कि कुंभ क्षेत्र में श्रद्धालुओं के साथ साथ साधु संतों की सुविधा का ध्यान रखा गया है। वहीं क्षेत्र में पुलिस स्टेशन, एटीएम, पिंक शौचालय, बैंक, अस्पताल की सुविधा पर खासा ध्यान दिया गया है और श्रद्धालुओं के लिए इस बार अलग तरीके से टेंटों को लगाया गया है, जहां पांच सितारा होटल जैसी सुविधा का लाभ मिलेगा।
तो इसको कैसे देखते हैं?
नहीं, ये बहुत बढ़िया है। अलग ही शहर बसता है, इसमें सारी सुविधाएं मूलभूत सारी, कोई भी ऐसी सुविधा नहीं है जो ना हो। रेलवे, फायर और पुलिस फोर्स, अस्पताल, विद्युत विभाग, जल विभाग, मतलब अदर ग्रिड सारे हैं इसमें। बहुत बढ़िया काम हो रहा है।
देखिए, ये एक कुंभ मेला है। कुंभ मेले में एक ये शहर अपना अलग बनाता है। इसका डीएम अलग होते हैं, एसएसपी अलग होते हैं। इसका पूरा कंट्रोल बनता है, कंट्रोल रूम इसका पूरा बनता है। सीसीटीवी पे इसका पूरा डिस्प्ले होता है, पूरा ये मेला क्षेत्र। और ये यहाँ पर हर चीज़ की सुविधा प्रदान की जाती है, जैसे एम्बुलेंस की गाड़ियाँ प्रदान की जाती हैं स्वास्थ्य विभाग से, और इसके बाद पीडब्ल्यूडी रहता है।
आपको बता दें कि करीब बत्तीस सौ हेक्टेयर क्षेत्र में फैले इस अस्थायी शहर को 20 सेक्टरों में बांटा गया है। वहीं इस बार कुंभ मेले में करीब 14 करोड़ से ज्यादा लोगों के आने की उम्मीद है। वहीं पुलिस ने भी सुरक्षा के लिहाज से मेला क्षेत्रों में 40 थाना बनाया है। Punjab Kesari टीवी के लिए प्रयागराज से सैयद रजा की रिपोर्ट।